बिहार के टीप्टी से अम कि कुर्सी को समालते समालते अप्ट्यस्वी यादो जो है से अमित्वारी को तै करने जा रहे हैं वो सीएम पत पर अपनी उमिद्वारी को पेश करने जा रहे हैं भारती जंटापाटी के बड़े निताओं ने 2024 के लिए रण नीतियों का अपनाना सुरू किया जिसको ले करके आज अमीद साह ने बड़ी बयान दी है और इसके साथ ही आज की बड़ी ख़बर में जानेंगे कि अनंद कुमार सिन्य नितिस कुमार को कैसे सपोर्ट और समर्थन दिया जिससे कभी भी ना मिलने का वादा था वो भी अब वातों का जियर तोड़ रहा है और ऐसे में जीतर नमाजी ने किन बातों को ले करके सबसे बड़ा कटाक्ष किया और जीतर नमाजी ये क्यों बार बार कह रहे हैं कि बिहार और तमाम बिहार के बाहर के दलीतों का अपमान हो रहा है अखलेस यादों के रणनीती में क्या हुआ नया बतलाओ और करेंगे विस्तार से चर्चा बने लिए आप हमारे साथ इसके साथ आज की छोटी बड़ी सवी खबरों पर विस्तार से डालेंगे नजर उससे पहले वीडियो को लाइक कर देजाए शुरुआत करते हैं बड़ी कबर से बड़ी कबर यह है कि तयश्वी यादों ने बिहार के सत्ता के कुर्सियों को समानने के साथ ही या तैक कर लिया था कि बिहार के इवाहों के रुजगार के लिए सबसे पहला काम क्या जाएगा ऐसे में बिहार के इवाहों के रुजगार के लिए त्यश्वी यादों का काम करने की स्टाइल और काम करने के तरीकों ने शब को चोकाया था रोज़गार के मुद्दो पर त्यश्वी ने बिहार के इवाओं का सपोर्ट और समर्थन लिया और त्यश्वी यादो ने असपस टूप से कह दिया कि भाईया अब बिना रोज़गार का कोई बात्चित नहीं क्या जाएगा बिहार के लोगों को रोज़गार चाहिए और रोज़गार त्यश्वी यादो दिलाएंगे इसलिए बिहार के इवाओं को रोज़गार के लिए पिरना देते हुए त्यश्वी यादो ने बड़ी बात कहते नजर आए ऐसे में तयश्वी जब यह बात कहे तो वक्त था 2020 का 2023 में अब इनकी सरकार है और तयश्वी आदो इतिहास रच निजार है तमाम इवाओं को रुज़गार दे निजार है अगर आप भी इस बात के फैन और तयश्वी आदो के कटर समर्थक है तो इस वीडियो पर 5000 से ज़ादा लाइक करके समर्थ से अंदर चूँए बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से जिहां बड़ी खबर निकल कर शामने आ रही है जिस बीजेपी ने बिहार में कई दस्तकों तक राज किया जिस बीजेपी ने नितीज कुमार को सीम नितीज कुमार बनाया जिस बीजेपी ने बिहार के लोगों के अर्मानों के साथ हमेशा से अपनी बहतर भावनाओं को रखा आज उस बीजेपी चिराग पास्वान को सपोर्ट और समर्थन क्यों कर रही है क्या चिराग पास्वान को सपोर्ट और समर्थन करने के साथ-साथ इस बात को ले करके कहा जाए तो कम नहीं कि चिराग को मुखमंत्री पत की कुर्सी भी अब बिहार के अंदर दिया जाएगा और चिराग पास्वान भले इस बातों को कहें या ना कहें लेकिन तेज़श्व बताने का प्रयास किजिएगा कि क्या चिराक पासवान बिहार के सीम मन सकते हैं बरीकवार निकलकर शामने आ रहे हैं नितीश कुमार को लेकर के नितीश कुमार जब अपनी शमधान यात्रा कर रहे थे इस दोरान एक ऐसे जिले में वह पहुंचते हैं जहां उनके ही दोस्तों आपके जनकारी के लिए बता देना चाहते हैं कि अब इस पर उठे सवाल का जबाब सत्ता में बैठे लोग कुछ भी कहने से बच रहे हैं लेकिन खबर ऐसी है कि नितीश कुमार जब अपनी शमधान यात्रा निकाले हुए थे उस दोरान उनके सुरक्षा में एक फरजी पुलिस वाला तैनात था और ऐसे में अब उस पर करवाई हो रही है उसकी गिरफतारी कर ली गई है और गिरफतारी कर इस मामले की पूरी उदिभेदन की जा रही है इस मामले पर कड़ी सुरक्षा द्रिश्टिकोर से भी देखा जा रहा है और अब खगडिया में जब नितिश कुमार में पहुचे वे थे उस वक्त वह कौन सा जवान था जो नितिश कुमार के सुरक्षा में तैनात था दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड नियूज लखाया हैं आई टीटी नियूज के तरफ से होली का बेहतर ओफर है अगर आप भी होली के मौसम पर आई टीटी नियूज के तरफ से इनाम जीतना चाहते हैं तो देना होगा चंद भर सवालों का उचित जबा और आप जीत सकते हैं धेरों सारा इनाम लेपटप से टेबलेट तक और तमाम बड़ी चीज़ें इनाम जीतने के लिए आपको सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना होगा और यहां पताना होगा कि बिहार में सबसे पहली बार नितीश कुबार मुखमंत्री कौन से सन मे बने थे यानि कौन से इस पी में बने थे सही जबाब दीजिएगा और इस्टाग्राम फे फॉलो किजिए बड़ी खबर यह है कि आज जभी होली में बिहार से बाहर के तमाम लोग आना चाहते हैं बिहार से बाहर से तमाम लोगों का आगमन हो रहा है तो ऐसे में लोगों को काफी परशानी हो रही है इस वक्त ट्रेने लगतार भीड़ चल लेएं ट्रेनों में खचाखच लोगों के भरे जाने और इसके साथ साथ कुछ अनोखे तस्वीरे शामनी आ रही है जो लोगों के आखों में आशू भर रहा है दर्शल दोस्तों आज अपनों से दूर लोगों ने अपने पेट को प लग पिड़ा होती तो अलग पीड़ा होती है उन्हें और जानते हैं जब बिहार में आना होता है न तो रोट पोल्झते हैं टर्वल को शाजाएlles के बिहार की तक यहार की त्माशन हो लेट और ब्लिकाटे ay यह है कि आज एक बार फिर से पुना बिहार समय देश के तमाम हिस्सों में रोजिगार के मुद्दों पर लोगों ने एक दूसरे को घेरा है और क्या है यह बड़ी खबर आईए आपको सपस्ट रूप से बताने का प्रयास करते हैं दर्शल खबर ऐसी है कि आज भारत में बि ऐसे में वी रोजिगारी दर्व के इतने जादा बढ़े जाने के बात में जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता तब भला बिहार के सीएम और बिहार के डिप्टी सीएम ने जो वादा किया है उसे पूरा करने के लिए निकल चुके हैं तो जाशवी ने कहला जा है भाईय कॉमेंट में लिखिए बड़ी खबर निकल कर शामने आ रही है और बड़ी खबर यह है कि आज एक बारसर नरिंद्र मोदी के नाम की चर्चा हो रही है देश के प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी ने आज अंतराश्ट्रिय मंत पर देश के तमाम देशों को संबोध को खत्म करना है, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या हम सब के लिए आपके लिए और हमारे लिए अगर कोई है, तो वह है आतंकवाद, और हम सब अगर मिल करके जब तक आतंकवाद को खत्म नहीं करेंगे, तब तक इस दुन्या से हम सब औंगा करने होना चाहिए विष्टे हम सब को मिल करके प्रतीम अपनी भावनाओं को रखने चाहिए इसके लिए एक मंच पर आने की आउसकता है लालू पुशाद यादो को ले करके बड़ी खबर है लालू पुशाद यादो ने मान लिया है कि भाईया अब आप चाहे हमें जितना परशान करना कर लिजी पर हम अपने पिचारों से अलग नहीं है और दर्शा लालू पुशाद यादो के परि उस दौरान इन लोगों पर आरोप लगा कि इनों ने जमीन ले करके इन लोगों ने रुज़िगार लोगों को दिया है और जमीन की रजिश्ट्री गलत तरीकों शेकर आई गई और उसके बाद में इस रुज़िगार को दिया गया है ऐसे में लगे आरोपो को अपसित करने का सही समय है और लाल पिशाद्यादों ने भी इस मामले पर अपनी पूरी निस्टास से भावनाओं को रखते हुए उन्होंने कोट के उपर नैले को पर भरोशा जटाते हुए नजर आए बड़ी कबर निकल को शामने आ रहे इस वक्त और बड़ी कबर ये है कि आज एक बार फिर से कवरेज इंवर्शीटी को लेकर के बयान देते नजर आए राहूल गादी ने कवरेज इंवर्शीटी में बोले और कहा कि यह भारत का लोकतंत्र इस दिसा और दिसा पर जा रहा है और शब को ये सोचने पर मजबूर होना पड़ रहा है कि जिस भारत की लोकतंत्र के हम सब बात करते हैं वो कहां जा रहा है किसे लिए जा रहा है और जब तक इसके बारे में हम सब मिलकर के कोई बड़ा कदम नहीं उठाएंगे जब तक हम सबों का एक बिचार धारा नह करेंगे और अश्पष्ट करेंगे कि जनता के समीप करम से करम मिला करके चलने को त्यार हैं वह मजबूर और मजबूत थाकत के साथ आगे बढ़ेंगे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैए